भारतीय अर्थव्यवस्था दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। इसके साथ ही भारत दुनिया भर में कामकाजी लोगों की आबादी के मामले में दुनिया में दूसरे नंबर पर है। लेकिन जैसे जैसे देश की अर्थव्यवस्था का साइज बढ़ रहा है, बेरोजगारी और छंटनी के मामले में भी भारत को बड़ी चुनौती का सामना करना पड़ रहा है। देश की छोटी मझोली नहीं, कई दिग्गज बिजनेस घराने भी लागत घटाने के लिए बड़े पैमाने पर लोगों की छंटनी कर रहे हैं, फिर चाहे Tata ग्रुप हो या फिर अंबानी ग्रुप। एक रिपोर्ट बताती है कि अकेले retail sector में हजारों लोगों की नौकरियां चली गईं। छंटनी करने वाली कंपनियों में Reliance, Tata, Raymond और Spencers जैसी नामी कंपनियां शामिल हैं। इन रिटेल कंपनियों की सालाना रिपोर्ट से पता चलता है कि इन कंपनियों ने पिछले फाइनेंशियल ईयर के दौरान हजारों लोगों को नौकरी से निकाल दिया है। आज के Kharcha Pani में हम इसे पर विस्तार से बात करेंगे, जानेंगे कि रिटेल कंपनियों ने इतनी तादाद में छंटनी क्यों की है, छंटनी का देश की economy पर क्या फर्क पड़ता है, जानेंगे कि क्या retail sector में कोई बड़ा संकट आने वाला है और आगे क्या होगा। इन तमाम चीजों पर बात करेंगे आज के बुलेटिन में। नमस्कार, मेरा नाम है Upasana और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Lallantop का डेली फाइनेंशियल बुलेटिन Kharcha Pani. टेक इंडस्ट्री में छंटनी के बाद अब एक और सेक्टर में बड़ी तादाद में लोगों की नौकरी जा रही है। पिछले वित्त वर्ष के दौरान retail sector में हजारों लोगों को नौकरी से निकाला गया है। छंटनी करने वालों में Reliance से लेकर Tata जैसी कई दिग्गज कंपनियों का नाम है। इकोनॉमिक टाइम्स की एक रिपोर्ट में इस बात का खुलासा हुआ है। रिपोर्ट कहती है कि पिछले वित्त वर्ष के दौरान अकेले retail sector में बावन हजार लोगों को अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ा है। छंटनी करने वाली कंपनियों में देश की सबसे बड़ी कंपनी Reliance इंडस्ट्रीज की सब्सिडियरी Reliance Retail, Tata group की Titan और Raymond, पेज इंडस्ट्रीज, Spencers जैसी नामी गिरामी कंपनियों का नाम शामिल है। इसमें परमानेंट स्टाफ और संविदा पर यानी कि कॉन्ट्रैक्ट पर काम करने वाले कर्मचारी भी शामिल हैं। चिंता की बात यह है कि खेती के बाद retail sector देश में लोगों को सबसे ज्यादा रोजगार देने वाला सेक्टर है। आप जानते हैं कि किस कंपनी ने अपने कितने कर्मचारियों को बाहर का रास्ता दिखाया है। इस मामले में देश के सबसे अमीर बिजनेसमैन Mukesh Ambani की कंपनी Reliance Industries Ltd पहले नंबर पर है। इकोनॉमिक टाइम्स की खबर में Reliance इंडस्ट्रीज की सालाना रिपोर्ट के हवाले से कहा गया है कि कंपनी ने वित्त वर्ष 2024 में अपने कर्मचारियों की संख्या बयालीस हजार या करीबन ग्यारह फीसदी कम की है। Mukesh Ambani की Reliance Industries Ltd की मार्केट वैल्यू के लिहाज से देश में पहली रैंकिंग है। वित्त वर्ष 2024 में इस कंपनी में कर्मचारियों की कुल संख्या तीन लाख सैंतालीस हजार तीन सौ बासठ थी, जबकि एक साल पहले कंपनी के कर्मचारियों की कुल तादाद तीन लाख नवासी हजार चार सौ चौदह थी। सालाना रिपोर्ट के अनुसार नई भर्तियों में एक तिहाई से ज्यादा की कटौती करके एक लाख इकहत्तर हजार एक सौ सोलह कर दिया गया है। Reliance में हुई छंटनी का सबसे ज्यादा असर Reliance के रिटेल बिजनेस पर पड़ा है। Reliance Retail में वित्त वर्ष 2024 में दो लाख सात हजार पांच सौ बावन कर्मचारी थे।
कर्मचारियों की ये संख्या Reliance Industries Ltd में काम करने वाले टोटल कर्मचारियों का करीबन 60 फीसदी था। वित्त वर्ष 2023 में Reliance Retail में कुल दो लाख पैंतालीस हजार पाँच सौ इक्यासी कर्मचारी काम कर रहे थे। इस तरह से देखें तो अकेले Reliance Retail में करीबन अड़तीस हजार लोगों की नौकरी गई है, लेकिन इसमें वो कर्मचारी भी शामिल हैं जिन्होंने खुद अपनी जॉब छोड़ी है। इस बारे में हमने Kharcha Pani के आठ सौ चौरानवेवें एपिसोड में विस्तार से बात की थी, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Reliance के अलावा छंटनी करने वाले दूसरे बड़े कॉर्पोरेट घरानों में Tata ग्रुप की कंपनी Titan भी काफी आगे रही है। पिछले वित्त वर्ष के दौरान Titan के कर्मचारियों की संख्या में आठ हजार पाँच सौ उनहत्तर नंबर से कमी आई है, मतलब इतने कर्मचारियों को बाहर निकाला गया है। और कंपनी के कर्मचारियों की संख्या वित्त वर्ष 2023 के मुकाबले वित्त वर्ष 2024 में घटकर 17,535 पर आ गई। पेज इंडस्ट्रीज में काम कर रहे लोगों की संख्या 31 मार्च 2024 को खत्म हुए वित्त वर्ष में बाईस हजार पाँच सौ चौसठ पर आ गई, जो साल भर पहले 4,217 अंक से कम है। वहीं Reliance Retail, Titan, Page Industries, Raymond और Spencers में जो भी कर्मचारियों की संख्या में कमी आई है, उन सबको मिला दें तो ये आंकड़ा बावन हजार पर पहुंच जाता है। हालांकि दूसरी ओर retail sector में कई कंपनियों में कर्मचारियों की संख्या में इजाफा भी हुआ है। Tata ग्रुप के ट्रेंट में कर्मचारियों की संख्या वित्त वर्ष 2022-23 में 19,716 थी, जो वित्त वर्ष 2023-24 में बढ़कर उनतीस हजार दो सौ पचहत्तर पर पहुंच गई। इसी तरह से Dmart के कर्मचारियों की संख्या 60,901 थी, जो अगले वित्त वर्ष यानी कि 23-24 में बढ़कर तिहत्तर हजार नौ सौ बत्तीस हो गई। Vmart का वर्कफोर्स 9,333 से बढ़कर 10,935 पर पहुंच गया। वहीं जुबिलेंट के कर्मचारियों की तादाद बत्तीस हजार सात सौ बावन से बढ़कर चौंतीस हजार एक सौ बीस पर पहुंच गई। अब ये जानते हैं कि retail sector में इस भारी भरकम छंटनी के वजहें क्या हैं। इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट में कहा गया है कि बढ़ती हुई महंगाई, महंगा लोन, स्टार्टअप और IT जैसे क्षेत्रों में बड़ी तादाद में लोगों की नौकरियां गई हैं। इसके चलते साल 2022 के दिवाली से लोगों ने कपड़ों, लाइफस्टाइल से जुड़ी चीज़ों, इलेक्ट्रॉनिक्स और बाहर खाने पीने जैसे गैर ज़रूरी खर्चों को कम करना शुरू कर दिया था। महामारी के बाद की अवधि में कपड़ों से लेकर कारों तक सभी चीज़ों में खर्च में उछाल के बाद पिछले कुछ महीनों से रिटेल सेल्स में 4% की कमी आई है। वहीं Reliance इंडस्ट्रीज की हाल में जो, अ, सालाना रिपोर्ट जारी हुई है वो बताती है कि Reliance डिवीजन में छंटनी के पीछे सबसे बड़ी वजह उसके कई स्टोर्स का बंद होना है, जिनमें कम बिजनेस हो रहा था। इसके अलावा धीमी रफ्तार से बिजनेस एक्सपेंशन भी इस छंटनी का बहुत बड़ा कारण बताया गया है। संगठित खुदरा विक्रेताओं का प्रतिनिधित्व करने वाली संस्था भारतीय खुदरा विक्रेता संघ के सीईओ कुमार राजगोपालन ने ईटी से कहा, प्रतिभा की कमी है और हम यूनिवर्सिटीज के साथ गठजोड़ करने का प्रयास कर रहे हैं ताकि रिटेल इंडस्ट्री के पास अच्छे लोगों को नौकरी पर रखने का ऑप्शन रहे। हालांकि उन्होंने आगे कहा कि कुछ कंपनियों ने कुछ कारोबार बंद होने के कारण कर्मचारियों की संख्या कम कर दी होगी, लेकिन Shoppers Stop और ट्रेंट जैसी कंपनियां लगातार अपना एक्सपेंशन कर रही हैं और उन्हें कर्मचारियों की जरूरत होगी। और समझते हैं कि retail sector में छंटनी अर्थव्यवस्था के लिए कितनी बड़ी परेशानी लाकर खड़ी करने वाली है।
जानकारों का कहना है कि छंटनी से उपभोक्ता खर्च में कमी आती है, जिससे परिणाम स्वरूप आर्थिक उत्पादन में कमी आती है। लंबी अवधि में छंटनी से निवेश भी कम हो जाता है, जिससे आर्थिक विकास में कमी आती है। छंटनी का सामाजिक प्रभाव भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इससे बेरोजगारी और गरीबी का स्तर बढ़ता है। इसके अलावा छंटनी का असर देश की सरकार पर भी पड़ता है। छंटनी से टैक्स रेवेन्यू में कमी आती है, जिसके परिणाम स्वरूप सरकारी खर्च में कमी आती है। इसके चलते सरकार जरूरत से जुड़ी चीजों में कम पैसा खर्च कर पाती है। इससे आर्थिक विकास में और ज्यादा कमी आती है। इस बीच शादी डॉट कॉम के फाउंडर और शार्क टैंक इंडिया के जज अनुपम मित्तल ने रिलायंस इंडस्ट्रीज की तरफ से कर्मचारियों की हुई छंटनी पर एक खबर शेयर करते हुए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, बयालीस हजार, ये इतनी शांत खबर क्यों है? इस खबर से तो और आर्थिक और राजनीतिक गलियारे में गंभीर खतरे की घंटियां बजनी चाहिए थी। आपको बता दें कि इंडिया टुडे की एक रिपोर्ट बताती है कि 2024 की पहली छमाही में टेक सेक्टर में करीबन एक लाख लोगों की छंटनी का अनुमान है। ऐसे में retail sector में भी छंटनी के चलते रोजगार के मोर्चे पर एक बहुत बड़ी चुनौती का सामना करना पड़ सकता है। ये था आज का बुलेटिन। आपके लिए ये बुलेटिन लिखा था हमारे साथी Pradeep Yadav ने। आपको कैसी लगी ये जानकारी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं। अगले एपिसोड तक अपना ख्याल रखें, देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।